Hello everyone, welcome back to my channel SBM political science और इंडियन पॉलिटिकल थिंकर्स में आज हम पढ़ेंगे जवाहरलाल नेहरू को, जिनके बारे में गांधी जी ने कहा था कि वे नितांत उज्जवल हैं और उनकी सच्चाई संदेह से परे हैं, राष्ट्र उनके हाथों में सुरक्षित है। गांधी जी ने अपनी मृत्यु के कुछ दिन पहले ही ये घोषणा की थी कि उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी जवाहरलाल नेहरू हो गए। जवाहरलाल नेहरू को आधुनिक भारत का निर्माता कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने स्वतंत्रता के बाद सत्रह वर्ष तक भारत का सफल नेतृत्व किया और भारत की प्रजातंत्रात्मक व्यवस्था और भारत के लोकतंत्र को एक मजबूत स्थिति प्रदान की। इनके जीवन परिचय के बारे में जानते हैं। जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी को हुआ था इलाहाबाद में। इनके पिता मोतीलाल नेहरू एक वकील थे और माता का नाम स्वरूप रानी था। इनकी शिक्षा 16 वर्ष तक घर में ही हुई थी। उसके बाद 1905 में इन्होंने इंग्लैंड के हैरो स्कूल में एडमिशन ले लिया था। वहाँ से स्कूली शिक्षा पूरी करने के बाद 1907 में ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज में इन्होंने एडमिशन लिया और वहाँ से विज्ञान में ऑनर्स की उपाधि प्राप्त की। वकालत की शिक्षा के लिए लंदन चले गए थे और 1912 में इन्होंने बैरिस्ट्री की परीक्षा पास की और उसी दौरान ये सिडनी वेब ब्रिटिश वेब से बहुत प्रभावित हुए और उनकी फैबियनवादी समाजवाद का इन पर प्रभाव पड़ा और इसी से प्रभावित होकर 1910 में इन्होंने सिन फिन आंदोलन में भाग लिया था। उसी दौरान महिला मताधिकार आंदोलन चल रहा था, जिसने भी उस पर प्रभाव डाला। 1912 में ये वापस भारत आ गए थे और यहाँ आकर उन्होंने वकालत आरंभ की। वकालत में इनकी रुचि नहीं थी, लेकिन इनके पिता चाहते थे कि ये वकालत करे और राजनीति में नहीं जाए, लेकिन नेहरू जी पहले ही मन बना चुके थे कि वो राजनीति में जाएंगे, इसलिए इन्होंने बिहार के बांकीपुर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, उसमें प्रतिनिधि के तौर पर भाग लिया। उसी दौरान गांधी जी का रंग भेद विरोधी आंदोलन चल रहा था, इससे भी ये बहुत प्रभावित हुए और 1913 में ये संयुक्त प्रांत कांग्रेस में शामिल हो गए थे। 1915 में गांधी जी वापस भारत आ गए थे और उसी दौरान जो विश्व युद्ध चल रहा था उसमें भारतीयों ने, गांधी जी ने, नेहरू जी ने, यानी कांग्रेस भारत के जो नेता थे उन्होंने ब्रिटिश लोगों का साथ दिया, लेकिन ब्रिटिश लोगों ने वापस रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, इस तरह की घटनाएं की जिससे भारतीयों में विरोध की भावना पैदा हो गई थी और नेहरू जी भी इससे प्रभावित हो और उनके मन में भी ब्रिटिश लोगों के प्रति विरोधी भावना उत्पन्न हो गई थी। इसीलिए इसी दौरान 1916 में लखनऊ का अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, जिसमें ये गांधी जी से मिले और गांधी जी से मिलने के बाद इनके संबंध मजबूत होते गए। मतभेद भी थे लेकिन ऑल ओवर इनके मजबूत संबंध थे। 1918 में कांग्रेस महासमिति के सदस्य बने और 1900 इन्होंने 1919 में इन्होंने आसपास के गांवों की यात्रा की ताकि ये वहाँ के लोगों के दुख दर्द जान सके। इन्होंने कहा कि इस यात्रा से उन्हें देश और देश की जनता को समझने का अवसर मिला है और अब उन्हें कष्ट सहने की आदत पड़ गई है।
उसके बाद 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था गांधी जी द्वारा, जिसमें मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू दोनों ने भाग लिया था। नवंबर 1921 में कांग्रेस को अवैध घोषित कर दिया गया और 6 दिसंबर 1921 को मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू दोनों को जेल में डाल दिया गया। छः माह की जेल हुई थी। नेहरू जी अपने जीवन में नौ बार जेल गए थे और नौ वर्ष से अधिक का समय इन्होंने जेल में बिताया था। उसके बाद चौरी चौरा कांड हुआ, जिससे गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, लेकिन उनका ये निर्णय जवाहरलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू दोनों को भी पसंद नहीं आया था। 1922 में नेहरू जी इलाहाबाद नगर पालिका के अध्यक्ष चुने गए और 1925 में इस अध्यक्ष के पद से नेहरू जी ने त्याग पत्र दे दिया था। फरवरी 1927 में साम्राज्यवादी विरोधी आंदोलन हुआ था जिनेवा में, जिसके सह अध्यक्ष चुने गए थे नेहरू जी। 1927 में नेहरू जी ने रूस की यात्रा की। इस इस समय तक वो कांग्रेस का प्रतीक बन चुके थे और इन्होंने अपना लक्ष्य ये कर लिया था कि देश की पूर्ण स्वतंत्रता, ना कि कोई और ऑप्शन। देश की पूर्ण स्वतंत्रता की लक्ष्य बनाने के साथ ही इन्होंने अपने देश की सेवा में बहुत योगदान दिया और इन्होंने नेहरू रिपोर्ट की भी आलोचना की थी। 1928 में इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की नेहरू जी ने और 1928 में ही लखनऊ में जो साइमन कमीशन आया था उसका विरोध किया और विरोध करने के उपरांत ही उन पर लाठीचार्ज भी हुआ था। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर के अधिवेशन के अध्यक्ष चुने गए और, और इसी दौरान इन्होंने अपने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य भी घोषित किया था। इसके अलावा 1936, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ छियालीस इनमें भी नेहरू जी कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। 1931 में इनके पिता की मृत्यु हो जाती है और 1936 में इनकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है। 1930 से 34 में जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था, इसमें भी नेहरू जी ने भाग लिया था और उसका पुरजोर समर्थन किया था। 1936 में बिहार में भूकंप आया था, उस दौरान इन्होंने लोगों की बहुत सेवा की। 1938 में राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष चुने गए। उन्नीस सौ उनचालीस में इन्होंने चीन की यात्रा की थी। इससे पहले उन्नीस सौ तेईस में रूस की यात्रा कर चुके थे और वहाँ की समाजवादी व्यवस्था से वो बहुत प्रभावित हुए थे। 1940 में व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन में इन्होंने भाग लिया और 1942 में भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया और भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने भाग लिया था। 1945 में शिमला सम्मेलन में सम्मिलित हुए थे और कैबिनेट मिशन योजना आई थी, जिसमें अंतरिम सरकार बनी, उसमें गवर्नर जनरल की परिषद के उपाध्यक्ष चुने गए और परराष्ट्र विभाग का कार्यभार भी इनको सौंपा गया था। संविधान निर्माण में इन्होंने इस बात पर जोर दिया कि संविधान का निर्माण निर्वाचित प्रतिनिधि ही करे। 13 दिसंबर 1946 को इन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के प्रथम पीएम बने और जब तक मृत्यु हुई तब तक ये पीएम के पद पर ही थी। 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को इनकी मृत्यु हो जाती है। इनके व्यक्तित्व पर कई व्यक्तियों का प्रभाव था। उनके उनसे प्रभावित होकर इन्होंने अपने आप को बहुत ही काबिल और प्रतिभाशाली बनाया था। सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति उनके जीवन में थे मोतीलाल नेहरू, यानी उनके पिता। उनके पिता से संशयवादिता, दृढ़ता और अद्भुत जीवन शक्ति उन्हें वंशानुगत रूप से प्राप्त थी। गांधी जी की कार्य कार्य प्रणाली से ये काफ़ी प्रभावित थे। गांधी जी की अहिंसा, उनका मानववादी दृष्टिकोण ने इन पर प्रभाव डाला और इनका जो पंचशील सिद्धांत था वो गांधी जी से ही प्रेरित था। कार्ल मार्क्स से भी ये प्रभावित थे, लेकिन कार्ल मार्क्स की हिंसा को ये समर्थन नहीं देते थे। इनके अलावा एनी बेसेंट, ब्रुक्स जो इनके टीचर थे, Bertrand Russell, Kant, Spencer, Einstein, Oscar Wilde, John Stuart Mill, Gladstone, Bernard Shaw और रविंद्रनाथ टैगोर, इनसे भी ये प्रभावित थे। इनके अलावा बुद्ध, ईशा और गीता जैसे ग्रंथों से भी ये प्रभावित थे, लेकिन बुद्ध का जो निर्वाण का विचार था उसको ये समर्थन नहीं देते थे और गीता का वो वाक्य कि कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, उससे ये प्रभावित थे। नेहरू जी ने अपने जीवन काल में कई पुस्तकों की रचना की थी, जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें मैंने यहाँ लिखी हैं। जिसमें पहली है ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री 1934, एन ऑटोबायोग्राफी 1936, the unity of India 1941, the discovery of India 1947, Soviet Russia 1928, letters from a father to his daughter 1929, water India 1937, India and the world 1936, the question of languages 1937, eighteen months in India 1938, China Spain and the war 1940, towards freedom 1940, a bunch of old letters 1930, letters to his sisters 1963, visit to America 1950। ये महत्वपूर्ण बुक्स हैं इनकी। किसी भी थिंकर्स को समझना हो तो उसकी बुक्स, उसका जीवन काल और वो किन किन से प्रभावित हुआ ये समझना ज़रूरी होता है। तो इस वीडियो में हमने ये सब जाना और नेक्स्ट वीडियो में हम इनकी आइडियोलॉजी, इनकी राजनीतिक विचार और इनकी जो दृष्टिकोण है उसको समझेंगे। तो आपको ये मेरा लेक्चर अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.